उत्तर प्रदेश विधानसभा के सदन की कार्रवाई सुबह ग्यारह बजे शुरू हुई। आज प्रश्नकाल के साथ ही दोनों सदनों की कार्रवाई चली। आज विधानसभा में वर्ष उन्नीस सौ अस्सी में मुरादाबाद में ईद के नमाज के बाद हुए दंगे की रिपोर्ट विधानसभा में पेश की गई। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इस रिपोर्ट को सदन में पेश किया। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सदन में पत्र के जरिए बताया कि ये रिपोर्ट कब कब मंत्रिमंडल के सामने रखी गई, लेकिन उच्च स्तरीय निर्णय न होने के कारण रिपोर्ट को पेश करने में लगातार देरी हुई। रिपोर्ट पेश होने के बाद सभी दलों ने ऐतराज जताया। समाजवादी पार्टी का कहना है कि तैंतालीस वर्ष पुराने मामले को सदन में उठाने की जरूरत नहीं। आज किसान बाढ़ और सूखे से प्रभावित है। प्रदेश में और कई बड़े मुद्दे हैं। वहीं उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री दानिश अंसारी ने इस रिपोर्ट को लेकर कहा कि रिपोर्ट पेश करने का मकसद सिर्फ यही है कि हम लोग अतीत से सीख लें। पिछले छह वर्षों में उत्तर प्रदेश में एक भी दंगे नहीं हुए। विपक्ष के पास जवाब नहीं, इसीलिए वो अनर्गल बातें कर रहा है। वहीं कांग्रेस का कहना है कि अभी हम रिपोर्ट को पूरी तरह से नहीं पढ़ पाए, तो वहीं बहुजन समाज पार्टी ने भी इस पेश हुई रिपोर्ट से पल्ला झाड़ दिया।
पैंतालीस वर्षों बाद मुरादाबाद में उन्नीस सौ अस्सी में दंगे हुए थे, जिसकी रिपोर्ट आज विधानसभा में पेश की गई। हमारे साथ ज्यादा बातचीत करने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री दानिश अंसारी मौजूद हैं। सर, इतना लंबे वर्ष बाद आखिर क्या वजह बनी कि आज रिपोर्ट पेश कर रहे हैं सदन में?
देखिए, उत्तर प्रदेश की हमारी योगी सरकार ने हमेशा उत्तर प्रदेश के लॉ एंड ऑर्डर को सर्वोपरि रखा है। कानून व्यवस्था उत्तर प्रदेश में लागू हो सुचारू रूप से, इन चीज़ों को हमने गंभीरता से इन चीज़ों के लिए काम किया है। और आज दो हज़ार सत्रह से लेकर अब तक बीते छः साल में जनता के अंदर एक विश्वास है हमारी योगी सरकार के प्रति, एक भरोसा है कि योगी सरकार सही मायनों में जनता के विकास के लिए काम न केवल कहती है करना, बल्कि धरातल पर पूरा भी करती है। तो हम लगातार प्रदेश के विकास को सुनिश्चित कर रहे हैं।
क्या रिपोर्ट में क्या ऐसा है, क्या पुराने अतीत को आप दिखाना चाहते हैं कि इस तरह की सरकार रही उत्तर प्रदेश में जो दंगा कराना चाहती रही?
देखिए, ये बात तो आज उत्तर प्रदेश के बच्चे बच्चे की जबान पे है कि योगी सरकार के राज में दो हज़ार सत्रह से लेकर अब तक कोई दंगा नहीं हुआ। हमने उत्तर प्रदेश को दंगा मुक्त बना रहा है बनाया है, अपराध मुक्त बनाए बनाने की दिशा में हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। संगठित अपराध को उत्तर प्रदेश में हमने जीरो किया है। तो ये अपने आप में दर्शाता है कि हमने यही उत्तर प्रदेश, जब सपा या बसपा का शासनकाल हुआ करता था, तो इसी उत्तर प्रदेश में किस तरीके से लॉ एंड ऑर्डर के साथ खिलवाड़ किया जाता था, उत्तर प्रदेश में किस तरीके से कानून व्यवस्था के साथ खिलवाड़ किया जाता था, उन चीज़ों को योगी सरकार ने बंद किया है और डेवलपमेंट को सुनिश्चित किया है।
दानिश जी, आखिरी सवाल ये है कि विपक्ष का कहना है कि गड़े मुर्दे उखाड़कर भाजपा सदन का समय बर्बाद करना चाह रही है।
तो आ, कल जब सात तारीख को जब सदन का पहला दिन था तो जिस तरीके से विपक्ष ने हंगामा करते हुए सदन की कार्रवाई को बाधित किया, यह अपने आप में दर्शाता है कि विपक्ष कतई सदन के माध्यम से प्रदेश के विकास को सुनिश्चित नहीं करना चाहता। विपक्ष ऐसे बेबुनियाद आरोप केवल अपने पॉलिटिकल राजनीतिक लाभ के लिए कर रहा है।
बातचीत करने के लिए आप तो उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री दानिश अंसारी, जिनका साफ तौर से कहना है कि मुरादाबाद दंगों की जो रिपोर्ट पेश की गई है उसका मेन मकसद ये है कि हम अतीतों से सीखें और उस पर आगे आने वाले समय में उन पर सुधार भी करें। कैमरा पर्सन सौरभ के साथ अंकित श्रीवास्तव, A N B news, Lucknow. Uttar Pradesh विधानसभा के दोनों सदनों की आज कार्रवाई चल रही है, प्रश्नकाल चला। सर, प्रश्नकाल में जो जवाब आए क्या उससे आप लोग संतुष्ट हैं? प्रश्नकाल में सदन में जो जवाब आए उन जवाबों से आप संतुष्ट हैं?
देखिए, कोई सवाल का जवाब भारतीय जनता पार्टी के मंत्री, नेता सदन, मुख्यमंत्री जी द्वारा नहीं दिया जा रहा और गलत बयानी हो रही है। हम किसान के मुद्दे उठाते हैं तो जब किसान के मुद्दे उठाते करें हमारे पास आंकड़े नहीं है। हम किसानों की आय दुगना करने की याद दिलाते हैं कि आपने चुनाव के पहले दो हज़ार चौदह में कहा था, आज आपके नौ साल दस साल हो गए, आपने कब दुगना करेंगे आय? किसान को उसकी माली हालत खराब होती जा रही है, किसान परेशान है कि उसको लागत मूल्य नहीं मिल रहा है। ये बहुत बड़ी चिंता का विषय है।
सर, आज विधानसभा में व्यावसायिक शिक्षा से जुड़े सवाल को उठाया गया, माध्यमिक शिक्षा से जुड़े सवालों को उठाया गया। अखिलेश यादव ने मुख्यमंत्री से कुछ सवाल उठाए, उनका क्या सटीक जवाब आया?
देखिए, मुख्यमंत्री जी तो बातें घुमा देते हैं, मुख्यमंत्री जी कहीं सही बात पर सही जवाब ही नहीं देते हैं, वो घुमा देते हैं क्योंकि नेता पूरे नेता हैं, वो वो अपनी बात को घुमा देते हैं। मैं ये कह रहा हूं मुख्यमंत्री जी को ज्वलंत मुद्दों पर जो सवाल पूछे जा रहे हैं, आप अगर मौजूद हैं तो आपको सही मुद्दों पर सही बात करना चाहिए।
सर, विधानसभा में आज एक बहुत पुराने मामले की रिपोर्ट पेश की गई, क्या कांग्रेस की घेराबंदी की जा रही है? क्योंकि उन्नीस सौ अस्सी में जिस वक्त वो दंगे हुए थे उसमें कांग्रेस की सरकार थी, क्या कांग्रेस की घेराबंदी के लिए रिपोर्ट पेश की जा रही है?
देखिए, उत्तर प्रदेश बहुत बड़ा प्रदेश है। उत्तर प्रदेश में जब से भारतीय जनता पार्टी आई है, सामाजिक समरसता को भारतीय जनता पार्टी तार तार कर रही है। भारतीय जनता पार्टी सामाजिक विषमता पैदा कर रही है, आर्थिक विषमता पैदा कर रही है। हम आर्थिक विषमता को समाप्त करने के लिए, सामाजिक विषमता को समाप्त करने के लिए समाजवादी लोग सदन में आए हैं।
धन्यवाद बातचीत करने के लिए। आप तो समाजवादी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम पटेल व समाजवादी पार्टी के एम एल सी, जिनका साफ तौर से कहना है कि जो भी सवाल पूछे जा रहे हैं उनका सटीक जवाब सदन में नहीं आ रहा है। कैमरा पर्सन सौरभ के साथ अंकित श्रीवास्तव, A N B news, Lucknow. तैंतालीस वर्षों के बाद उन्नीस सौ अस्सी वर्ष में जो दंगे मुरादाबाद में हुए थे उसकी रिपोर्ट आज योगी सरकार ने सदन में रखी है। हमारे साथ ज़्यादा बातचीत करने के लिए कांग्रेस विधानमंडल दल के नेता आराधना मिश्रा जी मौजूद हैं। क्या ऐतराज है मैम, इतनी पुरानी रिपोर्ट आज सदन में रखी गई आप लोग को?
देखिए, स्पष्ट है ये कि तैंतालीस वर्ष पुरानी अगर ये रिपोर्ट लाई है सरकार तो उसके पीछे कोई ना कोई वजह होगी। वजह क्या हो सकती है? सरकार अपनी नाकामियों को छिपाने के लिए एक इतने वर्षों पुरानी रिपोर्ट ले आई।
आज बेरोजगारी पर नाकाम सरकार, महंगाई रोकने पर नाकाम सरकार, महिलाओं के प्रति अपराध रोकने में नाकाम सरकार, यहाँ तक कि मणिपुर की घटना पर हम निंदा प्रस्ताव लाए उस पर भी मौन रही सरकार। तो तैंतालीस वर्षों में उनकी भी तो सरकारें आई, चार चार बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई या समर्थन दी हुई सरकार आई। क्या ये प्रश्न चिन्ह वर्तमान सरकार अपने नेतृत्व पर भी, पुराने नेतृत्व पर भी उठा रही है? क्या उनकी कर, कर्तव्य परायणता पर ये सवाल उठ रहा है? और पिछले पांच वर्ष में सत्रह से लेके बाईस तक तो यही वर्तमान सरकार थी, माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी प्रदेश का नेतृत्व कर रहे थे, तब उन्हें ये सर ये रिपोर्ट क्यों नहीं सामने आई नजर? क्या चौबीस देख करके अब रात की नींद उड़ गई है?
वही आखिर मकसद क्या है कि इतने वर्ष पुरानी बात को आज उखाड़ा जा रहा है सदन में?
मैं यही कह रही हूँ कि वजह तो वही जाने, पर जनता बेवकूफ नहीं है। आप इतनी पुरानी रिपोर्ट को लेकर आए हैं चुनाव के जस्ट पहले दो हज़ार चौबीस के, तो ये कहीं ना कहीं उनको ये भूत सता रहा है इंडिया का, जिसको देख करके उन्होंने ये रिपोर्ट सामने आई।
मैम, सदन का आज दूसरा दिन है। सर्वदलीय बैठक में यह तय हुआ था किसानों के मुद्दों को उठाया जाएगा, सूखों की सूखे से जो चपेट में जो जिले हैं उनकी चर्चा की जाएगी, बाढ़ से जो प्रभावित जिले हैं उनकी चर्चा की जाएगी। क्या दो दिन में कोई चर्चा हुई किसानों की बात?
आज नियम छप्पन में हमने इसी मुद्दे को उठाया और सरकार से मांग की कि इस पे चर्चा हो। मुख्यमंत्री जी ने हम लोगों को आश्वस्त किया था सर्वदलीय बैठक में कि इस पर चर्चा होगी और सकारात्मक चर्चा होगी। हमने मांग की कि जो सूखाग्रस्त जिले हैं, लगभग चालीस बयालीस जिले और लगभग बीस जिले ऐसे हैं जो बाढ़ से ग्रस्त हैं, वहाँ के किसानों को उनकी क्षतिपूर्ति के लिए सरकार पैकेज अनाउंस करे और जो क्षति हुई है बाढ़ से या सूखे से, किसान व अन्य लोगों को उसकी क्षतिपूर्ति दे।
धन्यवाद बातचीत करने के लिए आपके कांग्रेस विधानमंडल के दल की नेता आराधना मिश्रा जी, जिनका साफ तौर से कहना है कि आखिर इतने पुराने मामलों को क्यों उठाया जा रहा है, ये अपने आप में एक बड़ा विषय है। कैमरा पर्सन सौरभ के साथ अंकित श्रीवास्तव, A N B news, Lucknow. Uttar Pradesh में उन्नीस सौ अस्सी में मुरादाबाद जिले में एक दंगा होता है, जिसके बाद आज तैंतालीस वर्षों बाद विधानसभा में उसकी रिपोर्ट पेश की जाती है। हमारे साथ ज़्यादा बातचीत करने के लिए बहुजन समाज पार्टी विधानमंडल दल के नेता उमा शंकर जी मौजूद हैं। सर, इस रिपोर्ट को आप किस तरह से देखते हैं, क्योंकि तैंतालीस वर्षों बाद ये रिपोर्ट पेश की गई है सदन में?
आ, देखिए, ये मुझे लगता है कि थोड़ा सा अभी इसका हम लोग अध्ययन करने की रिपोर्ट कब आई है, क्योंकि ये अपने आप में सोच करके चिंता का विषय है कि तैंतालीस सालों तक जिसको हम जांच एजेंसी बनाए हों वो तैंतालीस साल बाद वह रिपोर्ट आ रहा है और इतना गंभीर मामला, उसमें काफ़ी लोग हताहत हुए थे, तो निश्चित रूप से इसका अध्ययन करना पड़ेगा। अभी पटल पर रखा गया, लेकिन कापी अभी हम लोग को नहीं मिली है। कापी मिल जाए तो फिर आपसे विस्तृत चर्चा करूंगा इस पर।
सर्वदलीय बैठक में ये कहा गया था कि किसानों की चर्चा करने के लिए हम मौका देंगे, क्या किसानों की चर्चा हुई? आज दूसरा दिन है।
नहीं, आज किसानों के मुद्दे को लेकर के हम उसको लेकर छप्पन में आए थे और सरकार ने उसको स्वीकार कर लिया और सरकार एक सौ तीन पर चर्चा कराने के लिए सहमति दे दी है। और अध्यक्ष जी समय और तिथि तय करेंगे, इस पर चर्चा होगी, जिससे सूखा वाले किसान और बाढ़ वाले दोनों किसानों के लिए एक अच्छा लाभ मिलेगा।
धन्यवाद बातचीत करने के लिए। आप थे उमा शंकर सिंह जी, जो बहुजन समाज पार्टी के विधानमंडल दल के नेता थे, जिनका साफ तौर से कहना है तो एक लंबे अंतराल के बाद ये रिपोर्ट पेश की गई है। जब रिपोर्ट ये हम पढ़ेंगे तभी कुछ कह पाएंगे। कैमरा पर्सन सौरभ के साथ अंकित श्रीवास्तव, ANB news, Lucknow.